एई गाईज वेलकम टू मैं चैनल क्रिश व्लोग मेरा नाम है क्रिश अगरवाल और स्वागत है मेरी वीडियो में दोस्तो दोस्तो रहसे कि आप थमनेल की टॉपिक को देखके समझ गया होंगे कि आज मैं किस पर वीडियो बना रहा हूं तो दोस्तो आपने विल्कुल सही स जन्रेशन आप आने वाली है जो कि जुलाए में लॉच हो सकते हैं दोस्तो और इसके प्रैसिस क्या रहेंगे फीचर क्या रहेंगे इंडन स्पेसिफिकेशन क्या रहेगा उसका रहें बता दूगा दोस्तो मेरा नाम है क्रिश अगर मुझे आप घर में देख रहोंगे कि म प्रैसिटी आने वाले वह बुकिंग करवाले अपने तो चले दोस्तो शुरू करना है इस गाड़ी के डिजाइन के आर्में डिजाइन दोस्तो इसका सबसे ज़्यादा बढ़िया है दोस्तो चाहें आप मानो ना मानो मेरे को तो डिजाइन काफी जादा अच्छा लगए दोस्तो देखो पहली वाली जो हँंडसीटी आदी जो अभी विक्री यह तो दोस्तो ऑसका भी डिजाइन काफी अच्छा लेकिन जो अब नेक्स जनरेशन हाुडसी आईगी तो उसमें भी काफी अच्छा डिजाइन आपो देखने को मिलेगा अगर फ्रॉंड लुक के बा और दोस्तों पहले साहता काफी refresh भी लगते हैं दोस्तों fog lamps जो है इस गाड़ी में आएंगे मैंने यह पिक्चर थाइ स्पेक्ट honda city के लिए रखे दोस्तों लेकिन जो इंडियन स्पेक्ट honda city आईगी तो उसमें आपको fog lamps भी देखने को मिलें दोस्तों और इसमें आपको white color जचे का दोस्तों अगर आप यह white color के साथ honda city को लेते हो दोस्तों तो फ्रंट के बारे में बात कर लिए अब दोस्तों बात करते हैं अगला side और rear look के बारे में कर देगा है मैं सोचतों कि honda 195 section tires दोस्तों जो कि पहले 185 section आते थे r16 tires दोस्तों देखने को मिलेंगे diamond catalog भी रहेंगे और front में disc brakes मिलेंगे rear में आपको disc brakes मिल सकते हैं इस टाइम पे और दोस्तों rear में बात कर जाए rear में आपको led tail lamp मिलेंगे दोस्तों जो कि काफी अचे लगते हैं और say honda city की look काफी जादा बढ़ाते हैं और साथ में नीचे reflector भी देखने को मिलेगा और साथ में honda का logo मिलेगा और very rank की bedding भी देखने को मिलेगी और honda city की bedding भी देखने को मिलेगी और shark fin nantina भी साथ के साथ देखने को मिलेगा अब बात करते हैं dimensions के बारे में तो dimensions में आपको अधा दूं कि इसकी length है 4559 mm और जो width है width है 1780 mm height 1429 mm और wheelbase है 2600 mm wheelbase सेम है अगर आप पहली वाली honda city से compare करो तो लेकिन जो इसकी लंबाई है चोड़ाई है और उचाई है तो वह पहली वाली honda city से बढ़ी है दोस्तों और दोस्तों मैं यूंडे वरनक से compare मैं दूसरे दूसरी वीडियो में करूंगा या फिर दूसरी वीडियो शूट करक आपके पास youtube वीडियो में लाऊंगा तो अगर आपको वीडियो देखने है तो मेरे चैनल को subscribe कर लेजे और comment जरूर करेए अगर आपको वीडियो देखने हो तो और चलिए दोस्तों अब exterior के बात कर लिए अब बात करते हैं इसके interiors की दोस्तों interior इसका काफी दाद अच्छ तो दोस्तो आप देख सकते हो इंटियर डिजाइन काफी अच्छा हो पहले से काफी फ्रेश और एलेगेंट लग रहे है दोस्तो और दोस्तो जो इसकी इंडियर स्पेक्ट जो हॉन्डा सिटी आई ही उसके वारब में मैं शूर नहीं हूं कि उसमें आपको ब्लैक और बेज क अब दोस्तों इसके इंटियर स्कीम में काफी जाए बतलाव लाए गया अगर आप पहली वाली वांदा सिटी से कंपर करके देखा तो पहली वाली वांडा सिटी पे अच्छी ते लेकिंगे यह वाली हॉन्डा सिटी थोड़ी से प्रीम्यम लगती है अगर आप पुरानी दोस्तों आपको डीजिटल देखने को मिलेगा बीच में जो कहारो में वाकी सब अनॉलोग देखने को मिलेगा और तक्स्क्रीन दे जाएगी विज एंड्रोइड ऑट और एपल कार प्ले फाइनली जो की पहले होंडा सिटी में नहीं आती थी और दोस्तों इसके जो एएर लिस्टाइब तो मैं जल्दी-जल्दी शेयर कर दूंगा आप लोगों के साथ हब दोस्तों रिया सीट में बैठा भी नहीं थोस्तों कोकि लांची नहीं तो बैठूंगा भी कैसे दोस्तों तो फिर मैं कोई भी बता नहीं सकता कि इसमें अंडर थाई सपोर्ट कैसा है ले पर देखने को मिलेगा अर्ट जो कि और जादा आपको एरी फिल देगा दोस्तों काबिन के अंदर और रूम बना देगा और आप इसमें आपको थ्री एज़स्टेबल है जो कि पहले तू एजस्टेबल है आते हैं हाला कि मैं शूर नहीं हूं कि इसमें आपको 3 मिलेंगे या फिर 2 मिलेंगे अगर जब शूर हो जाओंगा तब भी मैं आपको जानकरी दे दूंगा दोस्तों अब दोस्तों इसके रियर सीच का मैं आप जान सकते हो दोस्तों सेफटी फीचर के बारे में बात कर ली जाए तो इसमें आपको मिलेगा six airbags, ABS plus EBD मिलेगा दोस्तो, ESP मिलेगा दोस्तो, जो की traction control होता है दोस्तो, और दोस्तो इसमें आपको eco mode भी में देखने को मिलेगा दोस्तो, और दोस्तो, eco mode हला की safety feature नहीं है दोस्तो, sorry for telling that, और vehicle stability management मिलेगा दोस्तो, और काफी सारे ऐसे feature मिलेगे, दो power मिलेगी 120 bhp की और torque मिलेगा 145 newton meters का, mileage इसमें claim कराएगा 18 to 19.5 km और इसमें आपको transmission options मिलेगे 5-speed manual और CVT transmission भी आपको देखने को मिलेगा दोस्तो, अम मैंने कोई भी काटी drive नहीं करता हूं दोस्तो, क्योंकि मैं 18 years के under आता हूं दोस्तो, मैं को license नहीं है drive करने का, तो drive न tankar यह नहीं दूंगा मैं, अब दोस्तो अगला engine आता है, Honda का 1.5 liter ID tech diesel engine जो की 4 cylinder है, dream technology इसमाल होती है, और 100 bhp की power 200 newton meters का torque है, mileage आपको मिलेगा 25 to 26 km और इसमें आपको transmission option मिलेगा, 6-speed manual transmission देखने को मिलेगा, automatic इसमें आपको देखने को नहीं मिलेगा, जो की Honda की आवेज में दोस्तों इसके launch के बारे में बात कर लिए रहे हैं, मैंने आपको सारी information share कर दिया, थोटी मोटी information में से छोड़ गया दोस्तों, तो comment में जरूर टाइप कर देजेएगा, दोस्तों, और इसके launch का बारे में बात कर लिए रहे हैं, यह launch होईगी दोस्तों, गाड़ी अगर आपको वीडियो देखने, तो आई बटन में जाकर आप दोस्तों देख सकते हो, और दोस्तों, अब होटा सीटी की pricing के बारे में बात कर लिए रहे हैं, तो इसका बेस वेरेंट है, पेट्रोल के बारे में बात कर रहा हूं, तो इसका बेस वेरेंट आपको मिलेगा, 10 लाक रूपी से शुरू होकर, 14 या 15 लाक रूपी तक का, और जो इसका जो डीजल वेरेंट है, डीजल वेरेंट आपको मिलेगा, 11 तो 12 लाक रूपी से शुरू होकर, 16 तो इस एक शोरूम दोस्तों, दोस्तों यही थी मेरी वीडियो, अगर आपको दूसरे comparison देखने रहे ह के साथ compare करूँगा, मैं मारूतिय सुदू की सियास के साथ compare करूँगा दोस्तों, आपको वीडियो देखने तो मेरे चैनल को अभी के सब्सक्राइब को लेए, ताकि आपको वीडियो देखने को मिल जाए, और दोस्तों, आज के लिए मैं इत नहीं आप एक topic खताम कर देता आपका दिन बहुत बहुत चूब रहे मेरी तरफ से, जै हिंद!